हेलो साथियों, मैं मिस्टर मनोज कुमार DEFENCE GURUG के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, जैसा कि NDA के लास्ट मोमेंट, लास्ट थर्टी डेज जो बचे हैं, लास्ट मोमेंट पे हमें कैसे तैयारी करनी चाहिए कि जिससे हम एक अच्छा स्कोर खड़ा कर पाएँ और जिन्होंने तैयारी कम की है तो उनके भी एक अच्छा स्कोर आए। कहने का मतलब एक अच्छा मैथ्स का जो 300 मार्क्स का पेपर है उसमें एक अच्छा वेटेज ले हम, उसके लिए कुछ लास्ट की कुछ मोमेंट्स जो हैं आपके पास 30 डेज के, उसमें मैं कुछ बेसिक बातें बताऊंगा। क्योंकि जितना पढ़ना इंपॉर्टेंट है साथियों, जितना पढ़ना इंपॉर्टेंट है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमें छोड़ना क्या क्या है। क्योंकि ये जो लास्ट मोमेंट है इसमें हम नई चीज़ पढ़ने की बजाय, हम कुछ नया पढ़ने की बजाय जो हमने पढ़ रखा है उसको प्रॉपर तरीके से रिवाइज किया जाए, प्रॉपर स्ट्रेटेजी अपना के उनको अच्छे से कवर किया जाए, तो उससे बेस्ट कुछ नहीं होगा। प्रीवियस ईयर का थोड़ा ध्यान में रखते हुए ये काम किया जाएगा तो आपका आउटपुट, आपका रिजल्ट, आप जो अभी रिजल्ट, जो अभी आप प्रिपरेशन कर रहे हो उससे कहीं ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आ सकता है। ठीक है साथियों, तो मैं आपको थोड़ा मैथ्स का जो पोर्शन है उसको मैं आपको बताऊंगा कैसे कितने आ, साल से क्या-क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वो थोड़ा स्पीड से बताएंगे, थोड़ा ध्यान देना क्योंकि ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं किया जाए। तो सबसे पहले how to use NDA champion for best result in NDA 2022 का ये इंटेक आपका 2 है, ये इंटेक आपका 2 इंटेक है, फर्स्ट हो चुका है, सेकंड है जिसमें हम एक अच्छा रिजल्ट कैसे लेके आए, अच्छा मैथ्स में कैसे दें। तो हमारे पास कुछ पॉइंट्स हैं जिसके अंदर पॉइंट वन, टू, थ्री, फोर, इन पॉइंट्स को थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे, ब्रीफ में थोड़ा थोड़ा बताएंगे, तो ध्यान दें भाई। ठीक है, तो सबसे पहले ये मेरे साथियों को सबको पता है कि हमारे पास one, one twenty question, three hundred marks and two and half, two and half hours का जो टाइम है, जिसके अंदर हमारा जो पेपर का लेवल रहता है, जिसमें इजी पोर्शन 20%, 20 से 25% इजी लेवल रखा जाता है। जो ये ध्यान रखा जाता है कि हर किसी का जो प्लस टू पास है वो बच्चा भी कोशिश करे। मीडियम देखा जाए तो 55 से 60% मीडियम रखा जाता है। टफ परसेंट, टफ वाला देखा जाए कि जो डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं वो 20 से 25% क्वेश्चन होते हैं, वो डिफिकल्ट होते हैं। ठीक है साथियों, उसके साथ analysis the topic wise, weightage wise, हम वेटेज वाइज, टॉपिक वाइज हम देखेंगे कौन सा चैप्टर है, उसका वेटेज कितना है, कितने क्वेश्चन आते हैं, उनको लास्ट टाइम में करना चाहिए। क्योंकि अब स्टार्टिंग से जो चैप्टर, काफ़ी चैप्टर जो लगभग आपका एक, एक वीक लगा देगा, आराम से 6-7 दिन लगाता है, जिसका एक क्वेश्चन आना है, मेरे हिसाब से उसको छोड़ा जाए सबसे बेस्ट यही रहेगा। ठीक है, तो इस वेटेज को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ सालों के 2019, 20, 21, 22 का थोड़ा सा मैंने आपको चैप्टर वाइज एनालिसिस किया है, जिसको आप थोड़ा सा देखें, क्योंकि नाम लेंगे, चैप-, हर चैप्टर का नाम लेके काम करेंगे तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। सिर्फ फटाफट थोड़ा सा दिमाग में एक सेट कर लो कि ये प्रीवियस ईयर का थोड़ा एनालिसिस है, चैप्टर के नाम इधर है और यहाँ 2022 में, 21 में और, अ, अपने पास 2020 में 19 का जो आपके सामने है, ठीक है। उसके बाद चैप्टर नेक्स्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन है हर साल लगभग 6 क्वेश्चन आते हैं, फिक्स है, 6 क्वेश्चन तो मिलेंगे मिलेंगे, 5 क्वेश्चन के आसपास तो 100% है। लास्ट 3 टाइम से 6 क्वेश्चन आ रहे हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाले। लॉगरिथम का भी अच्छा है, हर साल लगभग 3 से 4 क्वेश्चन तो पक्के 100% फिक्स है, ठीक है। ऐसे ही कुछ चैप्टर और, जैसे आपको, अ, अदर ट्रिग्नोमेट्री का भी काफी वेटेज है जो आपके सामने है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, सबसे बेस्ट ये रहेगा कि उसके हिसाब से काम करें, ठीक है। लिमिट कॉन्टिन्यूटी का भी फिक्स है question, 3 dimension conic section, इसका भी आप एक स्क्रीनशॉट लेके रखें और इसी के हिसाब से आप काम करें, ठीक है भाई। अब यहाँ से differentiation, application of derivative, indefinite, definite, area bounded, ये चैप्टर भी आपके पास। अब यहाँ से एक एक्स्ट्रा भी, जैसे हम बात करें बाइनरी नंबर की, बाइनरी नंबर का चैप्टर है, पिछले, अ, पिछले साल केवल 2 क्वेश्चन आए, उससे पहले 3 से 4 पेपरों में बाइनरी नंबर का क्वेश्चन ही नहीं आया, वो भी आप इसमें मेंशन कर रखा है, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेके रखें भाई। उसके बाद take a quick revision of the chapter, एक क्विक रिवीजन लें चैप्टर का प्रॉपर, जो भी आपने कोई टेबल बना रखी हो, जो भी टेबल बना रखी हो या कोई चार्ट बना रखे हो, जो भी आपने अपने शॉर्ट नोट्स, वो भी बताएँगे, शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, उसका प्रॉपर यदि ध्यान से काम किया जाए तो NDA मैथ्स में एक बहुत बढ़िया स्कोर बहुत इजी वे से लाया जा सकता है, ठीक है। ऐसे डायग्राम वगैरह, तो ये भी आपको बात को ध्यान में रखते हुए सारे काम करने हैं, ठीक है। Practice through, uh, previous year question, अब आपको इतना वेटेज मैंने चैप्टर वाइज बताया है, तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, ऐसे मोमेंट पे हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सोल्व करने की ही कोशिश करना चाहिए। नया फिर से दोहरा रहा हूं, नई चीज पढ़ने से बढ़िया है कि इन 30 डेज में जो पढ़ रखा है उसी का प्रॉपर रिविजन किया जाए, उससे बेस्ट कुछ नहीं होगा, ठीक है। चलते हैं उसके बाद पॉइंट नंबर 4 पे, the help of solution, uh, during self assignment. जो आपने सेल्फ असाइनमेंट जो आपने तैयार कर रखे हैं, जो आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, नहीं बना रखे हैं तो कोई बात नहीं, आपके पास असाइनमेंट होंगे, पिछले जो असाइनमेंट है उनको भी आप दोहराइए, उनमें ट्रिक कहीं लिख रखी है उन ट्रिकों को दोहराइए, क्योंकि ट्रिक्स भी आपकी, अ, रिवाइज करनी पड़ती हैं, उसी को भी एक टाइम पे भूल, भूला जा सकता है, उनकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, तभी हमारे क्वेश्चन करेंगे प्रैक्टिस, तभी जाके वो ट्रिक्स भी हमारे दिमाग में छपेंगे। तो ऐसे आपने कुछ शायद मेरे हिसाब से ऐसे शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, जैसे हमारे, अ, स्टूडेंट्स, किसी क्लास के स्टूडेंट्स के नोट्स हैं, उसी में मैंने आपसे पेज, अ, फोटो लगा के लगाया, उसी से फोटो लिए मैंने, उसने देखो कितना बढ़िया से, अ, क्लास में हम नोट्स बनवाते हैं, मेरे हैंड रिटन नोट्स भी मैं देता हूँ साथ में, जो NDA का बैच है, तो उसके हिसाब से ये चीजें आपके पास होंगी। एक नीट रफ वर्क आपके पास शॉर्ट ब्रीफ नोट्स होने चाहिए जो आपको हेल्प करेंगे, एक रिवीजन के टाइम बहुत जबरदस्त काम आएँगे, ठीक है। तो ये ब्रीफ नोट जो मैं एक बता रहा हूँ, नीट रफ वर्क है, वो आपके पास होना चाहिए। लास्ट लास्ट, सेकंड लास्ट पॉइंट है टेक यूनिट वाइज टेस्ट। अभी आप ऐसा करिए साथ साथ प्रीवियस ईयर के साथ साथ आप जो भी आपके, अ, प्रैक्टिस सेट आपके पास होंगे चैप्टर वाइज, उसके पंद्रह पंद्रह बीस बीस क्वेश्चन हर चैप्टर के, लगभग थर्टी चैप्टर हैं आपके पास, twenty nine to thirty chapter हैं, उनके यूनिट वाइज पे आप कोशिश करिए डेली पंद्रह से बीस क्वेश्चन, लगभग थर्टी डेज हैं, थर्टी चैप्टर हैं, डेली एक या दो चैप्टर के पंद्रह से बीस क्वेश्चन मारिए। प्रीवियस ईयर वो चीज सेपरेट है। ये एक काम करिए आप, आप बैठ के बीस क्वेश्चन करिए, पच्चीस करिए, जो मैक्सिमम आपके पास, अ, टाइम निकाल सको, क्योंकि ऐसा टाइम अदर सब्जेक्ट भी है, छह सौ नंबर का अलग रह जाता है, तीन सौ का मैथ है, तो उस पर भी ध्यान देना जरूरी है। ठीक है साथियों, उसके बाद लास्ट पॉइंट है कि check your preparation of NDA. Preparation of NDA, आपका एक स्कोर चेक करना है। आप वन ट्वेंटी का सेट लगाइए कम से कम, अ, थर्टी डेज में, कम फाइव टू सिक्स सेट तो मिनिमम, मिनिमम बता रहा हूं, five to six, one twenty full test दीजिए, फाइव टू सिक्स पूरा प्रॉपर बैठ के टू एंड हाफ आवर्स, अढ़ाई घंटे का टाइम रखते हुए उसको प्रॉपर सोल्व करके देखिए और उसका एनालिसिस करिए। उस NDA में आपका स्कोर कितना बन रहा है, वन ट्वेंटी क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो ऐसा कुछ करोगे तो मेरे हिसाब से इससे बेहतर ऐसे मोमेंट पे इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। बस करिए, लगे रहिए, मेहनत करिए। मिलते हैं, अब दूसरे सर आ रहे हैं, उनसे भी डिस्कस करते हैं। Then jaihind प्यारे साथियों।
मैं आपका जीएस टीचर अगमिक राकेश जांगड़ा आज आपसे बात करते हैं NDA फेज टू में जीएस के बारे में। एक्चुअली एक बात तो आपको समझनी होगी कि जो NDA एग्जाम है वो कंप्लीटली एप्टीट्यूड एग्जाम है, जो आपकी कॉमन सेंस को एग्जामाइन करेगा कि आप में कितनी कॉमन सेंस है, जिसके अंदर काफ़ी सब्जेक्ट्स हैं, maths, GK, English and physics. हम बात करेंगे जीएस ओरिएंटेड, यानी कि जीके ओरिएंटेड। जीएस में क्या-क्या आएगा इस पे हम इन शॉर्ट में बात करेंगे। आपको क्या राइट अप्रोच लेनी है, आपको कैसे एग्जाम को डील करना है, क्या आपको सब कुछ पढ़ना है या सिलेक्टेड पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या करना है और क्या नहीं करना है, इन सब पर हम इन शॉर्ट में समझने की कोशिश करेंगे। और फिर एक क्रैश कोर्स के थ्रू मैं आपके साथ रहूँगा और एक कंप्लीट कोर्स हम कंप्लीट करेंगे, जिसके तहत हम कोशिश करेंगे कि 95% तक हम चीज़ों को क्रैक कर सकें। सिलेबस को देखते हैं सबसे पहले। अगर हम हिस्ट्री सिलेबस की बात करें, forces shaping the modern world, जो आज की दुनिया है उसको किसने चेंज किया है, रेनेसांस, डिस्कवरी की बात करेंगे, सिविलाइजेशन कल्चर की बात करेंगे, फ्रीडम मूवमेंट इन INDIA की बात करेंगे, French revolution, Russian revolution, industrial revolution की बात करेंगे, यानी कि वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करेंगे, वर्ल्ड हिस्ट्री में अमेरिकन इंडिपेंडेंस की बात करेंगे, टेक्नोलॉजी और साइंस का सोसाइटी पे क्या इंपैक्ट रहा है, इसके अलावा constitution and Indian constitution and administration में एलिमेंट्री स्टडी करेंगे। एलिमेंट्री स्टडी मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो कि आपकी एनसीईआरटी बेस्ड रह सकती है। इसके अलावा आपका 5 ईयर प्लान है, इकोनॉमी वन वर्ल्ड कॉन्सेप्ट में है, international organisation, UN, United Nation, Panchsheel, ये पॉलिटी का पॉलिटी पार्ट है, Panchayati Raj, democracy, socialism and communism. Role of India in present world, यानी कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करेंगे, कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करेंगे, सर्वोदय की बात करेंगे, national integration and welfare state, basic techniques of Mahatma Gandhi, यानी कि कहने का मतलब इन शॉर्ट में बात करेंगे हम वर्ल्ड हिस्ट्री के बेसिक कॉन्सेप्ट्स लेंगे जो टोटली एनसीईआरटी बेस्ड रहेंगे। और अगर हम बात करेंगे पॉलिटी की, तो पॉलिटी के अंदर बेसिक अंडरस्टैंडिंग्स लेंगे जो बिल्कुल ही N R, N C E R T based आपसे NDA पूछता है। NDA अगर एनसीईआरटी से कहीं बाहर जाता है तो डेफिनेटली वो डायरेक्टली कनेक्ट होता है एनसीईआरटी से। आगे सब्जेक्ट की बात करेंगे तो अगर हम, अ, ये वही है, हिस्ट्री में है, दोबारा से रिपीटेड है कि indian फ्रीडम मूवमेंट की बात कर रहे हैं, फ्रेंच रिवोल्यूशन, वर्ल्ड हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, साइंस टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं। इसके अलावा फिर ज्योग्राफी की बात करें, अर्थ शेप साइज, ओशियंस के बारे में, latitude, longitude and temperate atmospheric pressure की बात कर रहा है, साइक्लोन्स की बात कर रहा है, कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम की, climate, international date line, natural regions of world, movement of the earth, effect, regional geography of India, climate, vegetation, minerals and power resources की बात कर रहा है, एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रियल एक्टिविटी की बात कर रहा है, origin of earth, rock and classification, important sea, port, land, air routes की बात कर रहा है, वेदरिंग की बात कर रहा है, वोल्केनो की बात कर रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ INDIA की बात कर रहा है। अगर मैं जियोग्राफी में इन शॉर्ट में बात करूं तो ये फिर से एनसीईआरटी बेसिक्स हैं, इसमें आपको ज़्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं है। एलिमिनेटिव टेक्निक से आप इसको आराम से सोल्व कर सकते हैं। आपने पहले भी अकेडमिक में इनको बार-बार पढ़ा है, लेकिन एक फाइनल ब्रशअप, फाइनल साइन हम देंगे इन क्रैश कोर्स में। अ, जियोग्राफी का ही सेम पार्ट रहेगा इसमें। अगर मैं करंट इवेंट की बात करूं तो इंपॉर्टेंट इवेंट्स रहेंगी जो INDIA की हैं, वर्ल्ड की हैं। प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज की बात करेंगे, कल्चर एक्टिविटी और स्पोर्ट्स की बात करेंगे, यानी कि करंट अफेयर में भी 3 से 4 पार्ट आपके रह जाएंगे, national, international, cultural, sports related रह जाएगा या ग्रेट पर्सनैलिटीज रह जाएंगी, उन पे हम बात करेंगे। अब अप्रोच क्या चलाएंगे उस अप्रोच को ध्यान में दीजिएगा। अप्रोच से पहले क्वेश्चन कहां से बनते हैं? अगर हम अपने पार्ट की बात करें, हिस्ट्री में 13 क्वेश्चन कह रहा है मॉडरेट, पहले की बात कह रहा है मॉडरेट मतलब बिल्कुल नॉर्मल आएंगे, एनसीईआरटी बेस्ड रहेगा। 12 क्वेश्चन जियोग्राफी से मॉडरेट रहेंगे, यानी कि आप इजीली वन रीडिंग से सोल्व कर सकते हैं। पॉलिटी की बात करें 9 बिल्कुल मॉडरेट रहेंगे, करंट अफेयर मॉडरेट रहेंगे, इकोनॉमिक्स वेरी इजी बिल्कुल सिंपल रहेगी, स्टैटिक जीके बिल्कुल इजी रहेगी। आपकी DEFENCE स्पेसिफिक कोई स्पेसिफाइड नहीं है, फिर भी DEFENCE में हम आपको बता देते हैं कि DEFENCE में कितनी एक्सरसाइज हैं, क्या हमारी लोकेशंस हैं, DEFENCE सिस्टम से रिलेटेड बेसिक जानकारी आपसे आपकी मिसाइल्स के बारे में पूछ सकते हैं। ये आपके बेसिक्स रहेंगे। स्पोर्ट्स में रहेंगे तो स्पोर्ट्स का भी कोई डिफाइन नहीं है, परंतु जो करंट न्यूज़ है अभी कॉमनवेल्थ आ रहा है या और भी जो न्यूज़ है स्पोर्ट्स रिलेटेड बेसिक जानकारी हमें होनी चाहिए जो आपसे पूछा जाएगा।
अगर मैं बात करूं कि हमें माइंड में क्या रखना है, there is a concept is the key. क्या है? There is often myth with competitive exams. Myth है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में that only the smart candidate with the best of grades are successful, यानी कि smart candidate and best of grades का मिथ है। We have seen all type of candidate clear the NDA exam, provided they had one thing in common, that is command over concept. आपके पास रट्टाफिकेशन नहीं होना चाहिए, कॉन्सेप्ट के ऊपर आपकी कमांड होनी चाहिए। कॉन्सेप्ट क्या है जो आपसे पूछा जा रहा, अर्थ की बात पूछी जा रही है, अर्थ में जो बेसिक टाइप्स हैं एनसीईआरटी के वो आपको पता होना चाहिए। अगर मैं, अ, मॉडर्न INDIA की बात करूं, मेन मेन INDIA में क्या-क्या रिवॉल्यूशंस हुई थी, क्या-क्या किन किन ग्रेट पर्सनैलिटीज ने पार्टिसिपेट किया था, इनकी आपको एक बेसिक जानकारी होनी चाहिए। आपसे NDA ये नहीं पूछ रहा है, UPSc आपसे ये नहीं पूछ रहा है कि आप हर सब्जेक्ट के मास्टर हो, वो आपसे जानना चाहता है कि you must have a common sense. आपके पास एक सेंस होनी चाहिए जो हिस्ट्री को, जियोग्राफी को, जनरल सोसाइटी को अंडरस्टैंड करे। उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा some candidate start their preparation for the NDA exam in the class 11th while some start later, but the major factor while determine your success in this exam is your energy focus in the last 30 days. Last 30 days की स्ट्रेटजी आपको फाइनली डिसाइड करेगी कि आप सिलेक्ट होंगे या नहीं होंगे। इसलिए लास्ट 30 डे का प्लान बना के चलेंगे, उसमें हम क्या कर सकते हैं देखते हैं, अपने, अ, आउटपुट को 95% तक बूस्टअप करते हैं। कंसेप्चुअल क्लियरिटी, कंसेप्चुअल क्लियरिटी की बात की है, हम कंसेप्चुअल क्लियरिटी करेंगे, एमसीक्यू देंगे, एमसीक्यू के साथ साथ हम एमसीक्यू अटेम्प्ट करेंगे और उसमें किस कॉन्सेप्ट की जरूरत है और वो कॉन्सेप्ट कहां पर है उससे रिलेटेड हम पूरी अपने लेक्चर्स में बात करेंगे। ठीक है, विद इन लिमिटेड डे की बात हुआ है, यानी कि 30 डे हमारे पास लिमिटेड रहेंगे। एनसीईआरटी को हम प्राइम रखेंगे, एनसीईआरटी को प्राइम रखेंगे, परंतु CURRENTUPDATE साथ के साथ हम डालते रहेंगे। ठीक है, रिविज-, अ, revising them again and again, जो रिवाइजिंग का काम रहेगा वो आपका रहेगा। UPSC ask most of the question from NCERT, most of question बोला है, यानी कि एक सिलेक्शन के लिए आपको 60 टू 70% का कट ऑफ चाहिए जो आपके पास होना चाहिए, डेफिनेटली वो एनसीईआरटी से आ जाएगा। If you go through the, uh, thoroughly and clear your concept, there is nothing that can stop you cracking NDA. मैं उम्मीद करता हूं कि आपके NDA का एग्जाम डेफिनेटली क्रैक होगा, लेकिन हमारे जीएस के पैटर्न की वजह से हमारी तरफ से डाटा प-, अ, डाटा पहुंचाने में आप लोगों को, या हमें जो आपको स्ट्रेटेजी देंगे, जो कॉन्सेप्ट्स देंगे, जो आपको स्ट्रेटेजी देंगे, उसकी वजह से आपको बूस्टअप ही मिलेगा। लास्ट है make daily target focusing on the task at hand, यानी कि कहने का मतलब क्या है, एग्जाम में आपको exam day and looking at the vast syllabus for NDA, you must break down the task into mini task. आप अपने पूरे सिलेबस को मिनी टास्क में तोड़ लेंगे। मिनी टास्क में हम कैसे तोड़ेंगे, हमारी 30 क्लासेज को, मैं आपकी 30 क्लासेज को 30 डेज में तोड़कर पर डे में आपको पर सब्जेक्ट लगभग 300 एमसीक्यू के साथ कॉन्सेप्ट कराऊंगा।
300 क्वेश्चन विद कॉन्सेप्ट, चांसेज ये है कि जितने भी क्वेश्चन आएंगे, जो भी एग्जाम आएगा, इन कॉन्सेप्ट से टच होके निकलेगा। अब आप अपनी कितनी कॉमन सेंस से उसको सोल्व कर पाते हैं, क्रैक कर पाते हैं, वो आपकी प्रैक्टिस डिफाइन करेगी। इसके बाद अगर मार्किंग की बात करें तो मार्किंग का पैटर्न आप देख ही रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन। अगर नॉलेज की बात करें तो 100 क्वेश्चन हैं आपके, जो मार्क्स आपके इतने हैं, यानी कि जीएस को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। जीएस आपका फाइनल टर्निंग रोल प्ले करेगा और जीएस को करने का एक बेनिफिट और भी है आपके पास, time saving. Just read and tick, just read and tick, concept के साथ अगर हम करें तो इसको। अब मैं फाइनली बात करता हूं कि हमें एक मंथ के लिए जो हमने टारगेट बनाया है उसमें हमें करना क्या है। करना यह है, डेली अर्ली मॉर्निंग आपके पास टास्क होगा, उस टास्क को रिवाइज करेंगे हम, डेली कुछ एमसीक्यू करेंगे एनसीईआरटी से रिलेटेड। एमसीक्यू जहां से लिए गए हैं वो आपको बताए जाएंगे, जो इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग आपको जरूरी है वो सारी इन्फॉर्मेशन आप पहले से रीड आउट करें, अदरवाइज हमारे स्क्रीनशॉट ले और वहां से आप रिवाइज करें। आपका पूरा सिलेबस 30 डेज में मेरे द्वारा, हमारी DEFENCE गुरुजी अकेडमी के द्वारा आपको रिवाइज करवा दिया जाएगा। एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। डेफिनेटली अब की बार अगर आपने कंसंट्रेशन किया और कॉन्सेप्ट के ऊपर ध्यान दिया तो definitely NDA in your post. अब जीएस के बारे में आपका कंप्लीट ओवरव्यू हो गया है, बाकी हम क्लासेज में दिखाते हैं आपको क्या प्रेफर करेंगे। अब दूसरे टीचर आपको एक्सप्लेन करेंगे कि उनकी क्या स्ट्रेटेजी रहने वाली है। jaihind, जय भारत।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सभी का welcome है, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल, आपके अपने परिवार में, आपके अपने घर में प्यारे बच्चों, जिसका नाम है DEFENCE GURU G। और मैं प्रवीण धायल एक बार फिर से हमारे सभी NDA एस्पायरेंट का welcome करता हूं जो पूरे एंथुजियास्टिक हैं, पूरे जोश में हैं, मोटिवेटेड हैं। नेक्स्ट मंथ जो उनका एग्जाम होने वाला है 4 सितंबर को, आज फोर्थ आपका अगस्त आज हो चुका है और एक महीने का टाइम आपके पास बचा हुआ है। तो 30 डेज में आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, क्या प्लानिंग होनी चाहिए, इंग्लिश में आप कैसे अच्छा स्कोर कर पाओगे, बाकी जो मैथ है, जीके है, बाकी जो टीचर्स हैं वो आप अपनी स्ट्रेटजी आपको बताएंगे, बता चुके हैं। और ऐसे ही आप इंग्लिश की स्ट्रेटजी क्या रहने वाली है, क्या-क्या टॉपिक्स को आपको ज़्यादा पढ़ना है, किसकी टॉपिक से क्या क्वेश्चन रहता है, प्रीवियस ईयर्स पेपर में क्या कुछ आया हुआ है, ठीक है, उसको भी एनालिसिस करेंगे हम लोग। और सभी, अ, टॉपिक्स को देखेंगे कि लास्ट मंथ में कैसे आप, अ, बहुत कम टाइम में अच्छे से अच्छा रिजल्ट आप ले सकते हो, ठीक है, स्मार्ट वर्क कर सकते हो, कम एफर्ट लगा के मैक्सिमम रिजल्ट आप निकाल सकते हो, उसको हम देखने वाले हैं। तो हम अभी बात करेंगे इंग्लिश को लेके। किसको बात करेंगे हम लोग? इंग्लिश को लेके बात करेंगे। इंग्लिश आपके NDA exam के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका सब्जेक्ट है, इंपॉर्टेंट एक लैंग्वेज है जो, जिस, जो आपका 200 मार्क्स कवर करता है। 200 मार्क्स, 200 नंबर में से आप कितना स्कोर करोगे? मैं चाहता हूं कि आपका स्कोर जो है 160 प्लस भी आप ले सकते हो। आउट ऑफ 200 160 प्लस भी स्कोर हो सकता है, बच्चे ले रहे हैं, आप भी ले सकते हो।
आप एक अच्छी स्ट्रेटजी के साथ, अच्छी प्रिपरेशन के साथ अगर आप जाओगे तो आराम से आप ले पाओगे। तो उसका भी डिस्कस करते हैं। तो टारगेट क्या है हमारा? NDA 2022 जो है, 2 जो 2022 है उसके अंदर इंग्लिश के अंदर है 160 प्लस आउट ऑफ 200, वो कैसे स्कोर किया जाए? 200 में से 160 प्लस भी स्कोर हो सकता है, ठीक है। वो कैसे करना है इंग्लिश के अंदर पहले अटैम्प्ट में। देखो कई बच्चे फर्स्ट टाइम अटैम्प्ट दे रहे हैं, हो सकता है कोई सेकंड टाइम है, कोई थर्ड टाइम है, किसी का लास्ट अटैम्प्ट है, ठीक है। जो फर्स्ट टाइम अटैम्प्ट कर रहे हैं वो भी 160 प्लस ले सकते हैं, तो बाकी लोग तो ले ही सकते हैं जो काफ़ी टाइम से मेहनत कर रहे हैं, दिन रात जिन्होंने एक कर रखा है। तो क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है, क्या क्या टॉपिक्स के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है, ग्रामर में किसके ऊपर ध्यान देना है, <coughs> वोकैब में किसके ऊपर फोकस करना है। जैसा कि आप देख रहे हो, पिछले आप पेपर को एनालिसिस करोगे, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी ट्वेंटी टू का जो फर्स्ट एग्जाम हुआ, 2021 के जो टू एग्जाम्स आपके NDA के हुए हैं, टू अटैम्प्ट्स जो हुए हैं, और 2020 का जो एग्जाम आपका हुआ कोरोना के कारण एक ही एग्जाम हो पाया था। सभी पैटर्न्स को देखोगे तो वो क्या बहुत ज़्यादा आ रही है, ठीक है। लेकिन पहले हम डिस्कस करेंगे ग्रामर के बारे में कि ग्रामर को लेके कौन-कौन से टॉपिक्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, किस पे ज़्यादा फोकस करना है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। बिल्कुल ध्यान से वीडियो देखेंगे, लास्ट तक देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं टेंस की। सबसे पहले किसकी बात करते हैं? टेंस की। देखो टेंस तो, अ, एक पूरी इंग्लिश ग्रामर की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है, ठीक है। सबसे, अ, इंपॉर्टेंट टॉपिक टेंस ही आपका रहता है, ठीक है। अब देखो टेंस से पहले भी कुछ चीजें हैं, जैसे आप बात करेंगे बेसिक्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर। किसकी बात करेंगे? बेसिक्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर, ठीक है। हमने एक बैच स्टार्ट किया था पहले, एक ऑनलाइन बैच आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट बैच हमने स्टार्ट किया था, अंतिम पग नाम से हमने बैच स्टार्ट किया था, ठीक है। तो उसमें आपको बेसिक्स करवाए गए हैं, वहां से आप बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करोगे, ठीक है। बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करने के बाद आप टेंस के ऊपर फोकस करोगे। टेंस भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए, पूरी ग्रामर के लिए। उसके बाद आप फोकस करोगे प्रीपोजिशन के ऊपर। 2020 के अंदर, 2020 के अंदर जो आपका एग्जाम हुआ था NDA का, एक ही बार हो पाया था सितंबर में, ठीक है, ड्यू टू कोरोना। तो वहां पे 10 क्वेश्चंस मतलब 40 मार्क्स तो अकेले प्रीपोजिशन से आए थे, जहां पे आपका फिक्स्ड प्रीपोजिशंस भी है, जहां पे आपका कंसेप्चुअल प्रीपोजिशंस भी है, वो आपको मैंने करवा रखा है। आप, अ, जो हमारे जो प-, पुराने बैचेज हैं वहां से ही पढ़ सकते हो। अगर आप पहले, अगर आपने, आपने नहीं पढ़ा है तो, अगर आपने पहले पढ़ लिया तो वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। जो पहले वाले बैचेज हैं, जैसे, अ, अगर हम बात करेंगे प्रतिज्ञा बैच है, ठीक है, मिशन यूनिफॉर्म बैच है, वहाँ पे आपको, अ, प्रतिज्ञा बैच में आपको प्रीपोजिशन मिल जाएगा। वहाँ से आप कंसेप्चुअल प्रीपोजिशंस, वहाँ से आप फिक्स्ड प्रीपोजिशंस, फ्रेजल वर्ब्स ये पढ़ सकते हो। और प्रीपोजिशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है टेंस के बाद, ठीक है। उसके बाद बात करें कंजक्शन, बहुत एक ईजी टॉपिक है, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। एरर वाले जो क्वेश्चन आपके आते हैं, 10 क्वेश्चन आपके स्पॉटिंग एरर के रहते हैं, वहाँ से एक क्वेश्चन कंजक्शन का ही मिल जाता है। और पेयर्स ऑफ कंजक्शन जो होते हैं वहीं से इसका क्वेश्चन बनता है। पेयर्स ऑफ कंजक्शन कंजक्शन, तो कंजक्शन जो टॉपिक आपका है वो आप देखोगे यहाँ पे, अ, इजी टॉपिक है और इंपॉर्टेंट भी है। एक क्वेश्चन यहाँ से आप ले सकते हो। पेयर्स ऑफ कंजक्शन को अच्छे से आप पढ़ लोगे तो इसको आप कर पाओगे। प्रीपोजिशन एक लेंदी टॉपिक है, आपको टाइम लगाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे 2020 के अंदर, 2020 के अंदर जो एग्जाम हुआ था वहाँ पे 10 क्वेश्चन आ गए थे। हो सकता है कभी न कभार एग्जामिनर फिर से, अ, 5 टू 10 क्वेश्चन प्रीपोजिशन की अगर दे दे तो 40 मार्क्स तो अकेला प्रीपोजिशन कवर कर देता है, ठीक है। लेकिन पिछले टाइम, अ, पिछले हम, अ, 3 पेपर्स को एनालाइज करेंगे, पिछले 3 एग्जाम्स को पेपर्स को एनालाइज करेंगे तो वहाँ पे 10 क्वेश्चंस आपके सपोर्टिंग द एरर के आ रहे हैं जो पूरी ग्रामर में से आ रहे हैं, ठीक है, उसको देखना है हमें। इसके बाद आपका नाउन है, ठीक है। मैंने आपको बताया कि जो आपका प्रतिज्ञा बैच है उसमें से आप नाउन पढ़ सकते हो। कंप्लीट टॉपिक्स आपको करवाए गए हैं, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, ये टॉपिक्स आपको सारे करवाए गए हैं, ठीक है। अच्छे से पढ़ोगे, कंसेप्चुअल तरीके से पढ़ाया गया है, बिल्कुल एक चीज़ को क्लियर करवा किया गया है, उसको आप देख लोगे। इसके बाद आपका एडवर्ब है, क्वेश्चन टैग है, कंडीशनल सेंटेंस, एक बहुत ईजी टॉपिक, लेकिन एग्जाम में बार बार क्वेश्चन यहाँ से बनता है कंडीशनल सेंटेंस से। तो ईजी टॉपिक में कंजक्शन की बात करेंगे, कंडीशनल सेंटेंस की बात करेंगे और बहुत ईजी है, एग्जाम में आते रहते हैं। इसके बाद वर्ब एक बेसिक टॉपिक है। और ये जो टॉपिक है सिंटैक्स, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी एक, ये तो पूरा एक ग्रामर, अ, सभी टॉपिक्स का एक ये कंक्लूजन टाइप में है, निचोड़ टाइप में है। सिंटैक्स तो आपका हर एक टॉपिक में चलता ही रहता है। Subject verb agreement, according to, uh, subject आपकी वर्ब आती है, उनमें जो एग्रीमेंट हुआ है वो सारा मैंने आपको बता रखा है, वहाँ से आप पढ़ लोगे। मॉडल को भी हल्का फुल्का आप देख सकते हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन सिंटैक्स इंपॉर्टेंट आपके एरर वाले क्वेश्चन के लिए। लास्ट में आप सुपरफ्लुअस को भी देख लोगे, अ, प्रतिज्ञा बैच के अंदर आप जाओगे, प्ले लिस्ट में सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी और उनसे भी आप पढ़ सकते हो, अच्छी चीज़ें कर सकते हो। अब बात करते हैं वोकेबलरी। वोकेबलरी जो है यहाँ से आपके 40 क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं। वोकेबलरी क्या है आपका 40 क्वेश्चंस ये कवर कर रहा है। 40 क्वेश्चंस मींस 160 मार्क्स। 40 क्वेश्चन मींस आपका क्या है 160 मार्क्स, ठीक है। और, अ, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, आपका इडियम फ्रेज और पी क्यू आर एस जिसको हम बोलते हैं सेंटेंस रीअरेंजमेंट, ये इसके अंदर आपका आता है। 10 क्वेश्चन सिनोनिम्स के आते हैं, ठीक है। आपको सेम मीनिंग बताना होता है, सिन मतलब सेम और निम का मतलब मीनिंग, आपको सेम मीनिंग बताना होगा। एक वर्ड है, ऊपर नीचे आपके 4 ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। आपको मोर देन 100 वीडियोज मैंने प्रोवाइड की हैं वोकेबलरी की। 100 तो मैं बोल रहा हूँ, 120, 130 प्लस वीडियोज आपको मिल जाएंगी वोकेबलरी की, ठीक है। तो आप कहाँ से पढ़ सकते हो? अंतिम युद्ध बैच में मैंने, अ, अंतिम युद्ध बैच जो है NDA वाला, उसमें मैंने आपको वोकैब करवाई थी, उसको आप पढ़ सकते हो। एसपी बख्शी वाली बुक है, उससे मैंने करवाया था, काफ़ी अच्छी बुक है, वहाँ से बार बार एग्जाम क्वेश्चन, एग्जाम में क्वेश्चन बनते रहते हैं, वोकैब के क्वेश्चन बनते रहते हैं, सी डी एस हो चाहे एफ कैट हो चाहे NDA हो, ठीक है।
तो वहाँ से एसपी बख्शी नाम से बुक है, उसमें से मैंने करवाया, काफ़ी अच्छी बुक, और वो वहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है डायरेक्ट। इसके अलावा जो आपकी बुक है नीतू सिंह वाली बुक है, केडी कैंपस वाली, वहाँ से आपके डायरेक्ट सिनोनिम एंटोनिम बन जाते हैं, उसको आप पढ़ सकते हो। तो प्रतिज्ञा बैच की अलग से प्लेलिस्ट है, मिशन यूनिफॉर्म बैच की अलग से प्लेलिस्ट है जहाँ पे वो कैब करवाई गई है, और अंतिम युद्ध बैच की अलग से प्लेलिस्ट है जहाँ पे वो कैब करवाई गई है। वहाँ से आप सिनोनिम्स कर सकते हो, एंटोनिम्स कर सकते हो, इडियम फ्रेज कर सकते हो और पी के वार्स कर सकते हो। पूरी वोकेबलरी आपको करवा दी गई है, आप बस उसको पढ़ सकते हो जाके। तो सिनोनिम्स के टेन क्वेश्चन हैं, फोर्टी मार्क्स के लिए सिनोनिम रहेगा। नेगेटिव मार्किंग भी है, तो इसका आप ध्यान रखोगे, वन बाई थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग रहती है। तो यानी एक क्वेश्चन फोर मार्क्स का है तो नेगेटिव मार्किंग आपकी वन पॉइंट थ्री थ्री आपका हो जाएगा, ठीक है। ये नेगेटिव भी हो सकता है, तो आप अच्छे से एनालाइज करोगे, देखोगे, ठीक है। ऐसे ही आपका एंटोनिम्स, एंट का मतलब अपोजिट और निम का मतलब मीनिंग, आपको ये एंटोनिम्स भी आपके क्या हैं, टेन क्वेश्चन आपके एंटोनिम्स के रहते हैं, इनको भी अच्छे से कर लेना है, जो मैंने आपको बताया है अंतिम युद्ध बैच को आप देख सकते हो वीडियोज को, ठीक है। और मिशन यूनिफॉर्म और प्रतिज्ञा बैच से आप सिनोनिम एंटोनिम कर सकते हो, वो कैब कर सकते हो। वो कैब को करवाया गया है रूट वर्ड्स के थ्रू, लिंकिंग मेथड के थ्रू वो कैब को करवाया गया है, तो बेहतरीन तरीके से वो कैब भी मैंने आपको करवाई है। इडियम फ्रेज भी बहुत अच्छे तरीके से आपको करवाए गए हैं। इडियम फ्रेज भी आप नीतू सिंह वाली बुक से पढ़ सकते हो, जो केडी कैंपस पब्लिकेशन है उसकी जो राइटर नीतू सिंह, उसकी बुक से आप इडियम फ्रेज पढ़ सकते हो। एस पी बख्शी से इडियम फ्रेज पढ़ सकते हो, आपको इडियम मिल जाएंगे। इडियम फ्रेज जब आप करोगे तो इडियम फ्रेज कोई लिमिट नहीं है, वर्ड्स की कोई लिमिट नहीं है, lakhs of words are there, लाखों वर्ड हैं, लेकिन कुछ सिलेक्टेड वर्ड्स जो आपको करवाए गए रूट वर्ड्स के थ्रू, लिंकिंग मेथड के थ्रू, वो आप कर लोगे, वीडियोज को देख लोगे, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली हैं। ऐसे ही इडियम फ्रेज जब आप करोगे तो उसको समझ के करना है। इडियम फ्रेज में वो मीनिंग कभी नहीं होता जो सामने दिखाई दे रहा है, कुछ हिडन मीनिंग होता है मुहावरे के अंदर, इडियम फ्रेज के अंदर अंडरस्टैंड करना है, शांत दिमाग से वहाँ पे सोचना है उसके बारे में। आपने अगर इडियम नहीं पढ़ा है तो भी आप इडियम करके आ सकते हो, अगर आप वीडियोज को देखोगे जो मैंने आपको करवाई अंतिम युद्ध बैच में और बाकी जो बैचेज आपको प्रतिज्ञा और मिशन यूनिफॉर्म बैच में, वहाँ पर समझाया गया है इडियम फ्रेज। अगर आप ऐसा इडियम फ्रेज आ जाए कि जो आपने नहीं पढ़ा कभी भी, फिर भी आप उसको करके आओगे, ऐसी ऐसी ट्रिक्स आपको बताई गई हैं, तो वहां से हो जाएगा आपका। और लास्ट में आपका है सेंटेंस रीअरेंजमेंट। इडियम फ्रेज भी आपके टेन क्वेश्चन हैं, यानी ये भी फोर्टी मार्क्स के लिए, चालीस नंबर का इडियम फ्रेज, चालीस का सिनोनिम्स, चालीस का एंटोनिम, और फोर्टी मार्क्स के अंदर आपका सेंटेंस रीअरेंजमेंट आपका रहता है, जिसको कुछ लोग पी क्यू आर एस भी बोल देते हैं, क्योंकि ये पी क्यू आर एस की फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। कुछ लोग इनको पैराजम्बल्ड सेंटेंस बोलते हैं, तो इसको भी आप कर सकते हो। इ-, इसके लिए आपके बेसिक स्ट्रांग होने चाहिए, आपकी ग्रामर अच्छी होनी चाहिए और आपकी वोकैब भी अच्छी होनी चाहिए। और प्रैक्टिस जितनी मैक्सिमम आप करोगे उतने ही अच्छे आप पी के आर एस कर पाओगे, उतने ही अच्छे आप सेंटेंस रीअरेंजमेंट कर पाओगे। इनकी भी प्रैक्टिस मैंने अंतिम युद्ध बैच में करवाई है, वहाँ से आप कर सकते हो। एस पी बख्शी के अंदर मैं दोबारा बता रहा हूँ, वहाँ पे अच्छे अच्छे पी क्यू आर एस हैं, वहाँ से आप प्रैक्टिस कीजिए, अच्छी बुक है। और अगर आपने अभी तक उसको नहीं रीड किया है, नहीं एनालाइज किया है, तो उसको आप एनालाइज कीजिए, आपको श्योर वहाँ से बेनिफिट मिलेगा, आपका लेवल वहाँ से बढ़ेगा और आप अच्छा स्कोर कर पाओगे उसके अंदर भी। अगर प्रीवियस ईयर्स पेपर एनालिसिस की बात करें तो, अ, डायरेक्ट आप देख रहे हो फिफ्टी क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं इंग्लिश के अंदर, और फिफ्टी क्वेश्चंस में आप देख रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है, फिफ्टी क्वेश्चंस में आपका क्या हो रहा है, टेन क्वेश्चंस जो आपके क्या आ रहे हैं सिनोनिम्स आ रहे हैं, अभी मैंने बता भी दिया वैसे, और टेन क्वेश्चंस आपके क्या आ रहे हैं एंटोनिम्स आ रहे हैं, ठीक है।
वो चाहे एग्जाम आपका 2022 का जो पिछला एग्जाम हो, जो फर्स्ट एग्जाम हुआ था 2022 का, 2021 2021 के जो दोनों एग्जाम है उसमें ही सेम पैटर्न था, 2020 में भी सेम पैटर्न था। पहले आपके अलग-अलग चीज़ें होती थी, पैसेज भी आता था, फिलर्स भी आते थे, लेकिन अब वो चीज़ नहीं आ रही है। वही पैटर्न फॉलो हो रहा है जो प-, जो पिछले दो तीन तीन पेपर से हम देख रहे हैं, चार पेपर से हम देख रहे हैं। 2020 में एग्जाम हुआ, 2021 में दो एग्जाम हुए और 2022 में जो पहला एग्जाम आपको हुआ था, ठीक है, उसमें भी सेम पैटर्न फॉलो हुआ है। अप्रैल में जो आपका हुआ था 10 अप्रैल के शायद आसपास, ठीक है। तो 4 सितंबर के लिए आप तैयार हो जाइए। 10 क्वेश्चंस आपके सिनोनिम्स के, 10 एंटोनिम्स के और 10 क्वेश्चंस आपके इडियम फ्रेज के, इडियम्स जिसको मैंने आपको बताया अभी, 10 क्वेश्चंस आपके पी के आर एस के रहते हैं और 10 क्वेश्चंस आपके स्पॉटिंग द एरर, ठीक है, स्पॉटिंग द एरर जो है, एरर फाइंड आउट करना है जो आपकी पूरी ग्रामर में से रहता है, जो मैंने अभी आपको बताया, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ ग्रामर में आपको बता दिया है। यही पैटर्न फॉलो हो रहा है प्रीवियस ईयर्स जो पेपर का एनालिसिस हमने किया है, इन्हीं यही होता रहा है और इस बार भी यही रहेगा आपका, यही पैटर्न रहने वाला है। 10 synonyms, 10 antonyms, 10 idiom phrase, 10 P Q R S, यानी ये जो 40 मार्क्स हैं, ये जो, ये जो 40 क्वेश्चंस हैं, ये जो 40 क्वेश्चन है 160 मार्क्स के लिए, ये सिर्फ वोकेबलरी कवर कर रही है, इसलिए मैक्सिमम से मैक्सिमम फोकस करना वोकैब के ऊपर अच्छा स्कोर करने के लिए, और 10 क्वेश्चन आपके एरर के भी, इनको भी इग्नोर नहीं करना है, यहाँ भी फोकस कर लेना है आपको। तो मैंने बैच जो आपको बताया, मिशन यूनिफॉर्म बैच, प्रतिज्ञा बैच और अंतिम युद्ध बैच, इन तीन बैचेज में से आप पढ़ सकते हो ग्रामर एंड वोकेबलरी, तो आप अच्छा स्कोर कर पाओगे। जो टारगेट हमने लिया है आउट 160 प्लस 160 नंबर आउट ऑफ 200, वो आप अचीव कर सकते हो, इम्पॉसिबल नहीं है, बहुत से लोग ले रहे हैं। और इंग्लिश आपको आगे लेके जाएगा, बाकी कंपटीशन में आपको आगे लेके जाएगा। मैथ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश से ज़्यादा, तो उस पर तो फोकस करना ही है, लेकिन सेकंड नंबर पे आपका इंग्लिश ही है जो आपको कंपटीशन में आपको आगे रैंक लेके आपके लिए, आपको रैंक आगे दिलवाएगा, आपका स्कोर अच्छा करवाएगा, कंपटीशन में आपको आगे खड़ा कर देगा, ये आपका इंग्लिश ही है, ठीक है। आगे आपका स्पोकन वगैरह में बहुत हेल्प मिलेगी, जब आपकी वोकैब स्ट्रांग हो, वोकैब स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, ग्रामर स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, तो स्पोकन के अंदर भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी, जो आपका ssc में आपकी बहुत हेल्प करता है। और DEFENCE GURUG में ssc के बैच भी चलते हैं, एग्जाम के बाद आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पे जो नंबर होते हैं वहाँ पे ssc बैच के लिए भी आप एग्जाम के बाद कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इन नंबर को आप सेव कर सकते हैं जो स्क्रीन पे आपके नंबर चलते रहते हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी थी इंग्लिश को लेके, बाकी टीचर्स ने अपनी स्ट्रेटजी ज़रूर बताई है, ठीक है, जो नहीं बताई है वो जल्दी आपको बता देंगे। इस तरह से आपका, अ, कंप्लीट जो स्ट्रेटजी है इंग्लिश को मैंने आपको डिस्कस कर दिया है, इसके ऊपर काम कीजिए, मेहनत कीजिए, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। All the best for your future exam of NDA 2 2022। jaihind.